सब्सक्राइब तो आ यूट्यूब शानल प्रेस बेल आइकन तो लेटेस अपडेट्स आपने कई बार मुस्लिम संगटनों द्वारा जारी की गए फत्वों के बारे में सुना होगा कहा जाता है कि ये फत्वे बहुत खतरनाक होते हैं आज हम आपको दुनिया भर में कुछ ऐसे अजीब औ गरीब फत्वों के बारे में बताएंगे जिनके बारे में सुनकर आप हैरान हो जाएंगे इनके बारे में जानकर आप यही सोचेंगे कि क्या इन मुस्लिम हुकमरानों ने महिलाओं को अपने हाथों के कटपुतली बना रखा है आज हर देश में सरकार महिलाओं के सशक्तिकरण की बात करती है लेकिन समाज का कुछ हिस्सा ऐसा है जो महिलाओं को दबाना चाहता है महिलाओं पर ही बंदिशे लगाने के लिए धर्म के नाम पर फत्वे जारी कर दिये जाते हैं मिसर के अल अजहर यूनिवरसिटी के डिपार्टमेंट आफ हदीश के प्रमुख ने साल 2007 में आफिस में काम करने वाली महिलाओं के लिए एक फत्वा जारी किया था उनका कहना था कि महिलाओं को अपने मेल कलिक्स को अपना दूद पिलाना चाहिए इस वाहियात फत्वे के अनुसार महिलाओं को कम से कम पाँच बार अपना दूद पिलाना चाहिए इन जनाब का मानना था कि अगर आफिस में महिलाएं ऐसा करती हैं तो उनके बीच मा बेटे का रिष्टा बन जाएगा और इस तरह वो शारिरिक सम्मनों से दूर रहेंगे मुकाहिद सिहाध हाल ने इस्तांबुल में ये फत्वा जारी किया कि जो आदमी अशलील काम करता है उसके मरने के बाद उसका हाथ गर्बवती हो जाता है और वो अपने अधिकारों की मांग करता है ऐसे में उनके द्वारा जारी के गए फत्वे का सोशल मीडिया पर बहुत म मौलानाओं का मानना था कि इन चीजों को चूने से महिलाओं के मन में गंदे विचार आते हैं इसलिए महिलाओं को इन्हें टुकडों में कटवा कर ही लेना चाहिए इसलामिक देश साओधी अरब में स्टेंडिंग कमिटी आफ काउंसिल आफ सीनियर स्कॉलर्स शेक सलेह बिल अब्दुल्ला अलफावजान ने कहा था कि रेस्टुरेंट में बफ़े में खाना महिलाओं के लिए हराम होता है इसमें खाने की क्वालिटी का पता नहीं चलता इसलिए इसे बैन कर देना चाहिए समोसे को भारत का सबसे पुराना स्नैक्स माना जाता है सुमालिया में समोसे को बैन कर दिया गया था साल 2011 में सुमालिया में कबजा करने वाले आतंकी संगठन अलशबाब ने सबकी पसंदिदा स्नैक्स समोसे के खलाब बचकाना फत्वा जारे किया इस फत्वी के अनुसार इसलाम में समोसा खाना हराम है अल्शबाब ने तीन तरफा समोसा के तुलना इसाई हौली ट्रिनिटी के प्रतीक से की थी अब जरा आप खुद ही सोची कि क्या सच में ऐसा हो सकता है इन फत्वों के बारे में जान कर तो ऐसा लगता है इनका कोई वजूद नहीं है बस सुर्खिया पाने के लिए ने जारे किया गया था